एक और चीज लिखते हैं, concepts of antilog. Antilog, ये anti-log का मतलब है क्या, पहले तो वो समझते हैं कि हम anti-log है क्या, उसके बाद ही हम anti-log की वैल्यूज कैलकुलेट करेंगे। देखिए ये आपके पास log x है is equal to 0, समझ में आ रहा है? तो आप anti-log का मतलब होता है कि इस log को उस तरफ ले जाओ, उसे क्या बोलते हैं, anti-log। यानी कुल मिला के जब ये log उस तरफ जाएगा तो इसकी वैल्यू हो जाएगी, इसको हम क्या बोलेंगे, आप समझिएगा, तो इसको हम बोलेंगे anti-log। तो anti-log 0 की वैल्यू क्या हो जाएगी, anti-log ये वहां जाएगा, anti-log 0 की वैल्यू होगी 1। तो इसका मतलब इनडायरेक्टली log उस तरफ गया है anti-log, तो ये log की वैल्यू क्या है 10। तो एक तरह से ये कुछ और नहीं, ये 10 पावर 1 भी है, यानी कि anti-log जो भी लिखा हो उसको पावर में लगा दो। anti-log 0.3010 की वैल्यू क्या होगी, 2, सीधा 2, यानी 10 पावर 0.3010। तो anti-log जिसका भी लिखा जाए वो हम इस तरह से करते हैं। anti-log, ये anti-log उस तरफ गया तो 0.4771 की वैल्यू क्या होगी, 3। एंटी का मतलब क्या हुआ, anti-log का मतलब एक तरह से 10 पावर, सीधा एंटी का मतलब 10 पावर। तो आपके पास कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 10 पावर कितना हो जाएगा ये हमारे पास 3.4771। इस तरह से आप anti-log किसी का भी देख सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल आपके पास बहुत सारी वैल्यू है anti-log, अब मेरे को बताते जाइए अगला anti-log आपके लिए कौन सा रहेगा, 0.477 के बाद क्या आएगा, 0.6020, ये वैल्यू किसकी इक्वल होगी, 4। anti-log, फिर इसके बाद क्या आया था 0.69, इसकी वैल्यू किसके इक्वल है, 5। anti-log point कौन सा आएगा, 0.7781, इसकी वैल्यू क्या हो गई आपके पास 6। फिर उसके बाद anti-log 0.84, इसकी वैल्यू क्या आएगी आपके पास 7। फिर anti-log 0.9030, इसकी वैल्यू क्या आएगी आपके पास 8। फिर आपके पास anti-log 0.95, इसकी वैल्यू क्या आएगी आपके पास 9। और anti-log 1 की वैल्यू क्या आएगी आपके पास 10। ये आपने अभी तक मेरे से समझा। लेकिन अगर anti-log हमें ऐसे वैल्यूज मिल जाती हैं जो एबनॉर्मल टाइप है, जनरल नहीं है, तो हम कैसे निकालेंगे, उसके लिए हमें एग्जाम्पल के साथ मेहनत करनी पड़ेगी। तो एग्जाम्पल हमारे पास लिखा है कि आपको anti-log anti-log आपको निकालना है 2.3148 का, क्या निकलेगा? आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, जो जिसका भी anti-log निकालना है, यह आंसर होगा आपके पास इसका सॉल्यूशन। आप जो भी वैल्यू दी हुई है उसको 2 की पावर 10 की पावर लिख दीजिए सीधा 3148। बोलो लिख सकते हैं आप? लिख सकते हैं, सीधा पावर लगा दो। अब पावर रूल लगा लीजिए। पावर के रूल क्या है, आप 10 की पावर 2 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर 0.303148 लिख दो, 0.343148। क्या आप इसकी वैल्यू जानते हो? ये तो 100 हो ही गया। क्या 0.310 की 3148 की वैल्यू जानते हो? नहीं, आप 0.30 की वैल्यू जानते हो, और वो कितनी आती है? 2। तो ये वैल्यू 2 से थोड़ी सी क्या होगी, बड़ी होगी। तो राउंड फिगर में अगर आप करना चाहते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 2.1, तो ये हो जाएगा इंटू 100 10 पावर, तो ये क्या हो जाएगा 210 के अप्रोक्सीमेट आ जाएगी वैल्यू। किसके इक्वल हो जाएगी, 210। इस तरह से anti-log निकालना आपके लिए बहुत आसान है। एक और एग्जाम्पल लिखते हैं, anti-log. अगर आपको anti-log दे दिया कोई भी, जैसे 5.6821 दे दिया, तो आप इसको क्या लिखेंगे, 10 पावर 5.6821, और फिर उसको आप क्या लिखेंगे, 10 पावर 5 अलग लिख दीजिए, और फिर क्या लिखिए आप, इंटू 10 पावर 0.6821 लिख दीजिए। तो ये तो 10 पावर 5 है, 0.68 किसका आ रहा था, 0.68 आ रहा, 0.69 के बहुत क्लोज है यानी 5, तो ये हो जाएगा 4.9 इंटू 10 पावर 5। बहुत आसान है। क्या anti-log नेगेटिव के भी निकाले जा सकते हैं? हाँ। एग्जाम्पल एक और ले लेते हैं। अगर आपको anti-log निकालना है और निकालना है -2.7, आप क्या निकालेंगे, 10 पावर -2.7 लिख दीजिए, और इसको लिखिए आप 10 पावर -3 प्लस 0.3। क्यों नहीं लिख सकते हो आप? बड़ा वाला माइनस इंटीजर सेलेक्ट करो और फिर प्लस लिख दो, लिख सकते हो। अब ये वैल्यू क्या होगी, 10 पावर -3 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर 0.3, 10 पावर 0.3 कितना होगा, 2। तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास 2 इंटू 10 पावर -3, यानी वैल्यू आ जाएगी 0.002। इस तरह से anti-log निकालना आपके लिए बहुत ही आसान है। कुछ और एग्जाम्पल आपको मैं बता रहा हूं, जैसे अगर आपको कभी एग्जाम्पल ऐसा दिया जा रहा है कि आप anti-log कौन सा निकालना चाहते हैं, कौन सी वैल्यू निकालना चाहते हैं, 0.0028, तो दोस्तों ये क्या हो सकता है? क्या आपको नहीं लग रहा कि ये anti-log 0 ही आ गया अप्रोक्सीमेट, 0.0028 तो 0 ही है, तो इसको आप क्या लिख दोगे, 10 पावर 0 ही लिख दो। भाई है क्या एक तरह से 0.0028 को आप क्या लिखोगे राउंड फिगर में, 10 पावर 0, बहुत कम वैल्यू है, और 10 पावर 0 क्या होएगा, 1।
जब तक anti-log नेगेटिव में नहीं है आपकी वैल्यू एक से कम नहीं आएगी anti-log की, समझ में आ रहा है। और अगर नेगेटिव है anti-log जैसे यहां पर है, तब भी आपकी वैल्यू नेगेटिव में नहीं आएगी, आपकी आएगी तो वैल्यू पॉजिटिव में। Is that clear? तो आपके पास कभी भी anti-log की वैल्यू नेगेटिव नहीं आएगी। Is that clear? Zero से बड़ी होगी, बस इतना ध्यान रखना, antilog always greater than zero। तो आपको निकालना कितना आसान है। एक और एग्जांपल, anti-log अगर आपको यहां पर दे रखा है 2.50028, अरे आसान है, 10 पावर 2.5 ही लिख दीजिए आप इसको, और 10 पावर 2.5 है तो ये हो गया आपके पास 10 पावर 2 और 10 पावर 0.5, 10 पावर 0.5, 0.5 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, लगभग 3 को, तो ये हो जाएगा 3 पॉइंट लगभग लगभग 1 या 2, क्योंकि 0.4773 है तो 0.5 तो 3 से ज्यादा ही होगा। हो सकता है मेरा यहाँ पर अप्रोक्सीमेट 3.1 ना हो, ये हो, तो ये आ जाएगा आपका 320 आंसर। हो सकता है एग्जैक्ट आंसर 316 या 15 हो, लेकिन इससे ज्यादा अंतर नहीं आएगा, मैं फिर बोल रहा हूं। तो इस तरह से आपको anti-log लॉग दोनों निकालना मैंने आपको सिखा दिया।